इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे parallel Clipper और Parallel Biased Clipper, ये दोनों डिस्कस करने वाले हैं। और साथ में जो हमारी यूनिवर्सिटी है ना, ए के टी यू के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आते हैं parallel Clipper को बेसिक समझने में। तो यहाँ पर थ्री इनपुट है, थ्री टाइप के इनपुट, इनमें से कुछ भी आपको मिल सकता है। तो आपको एक सर्किट मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर सर्किट सामने दिया हुआ है, और इसमें कोई सा भी इनपुट मिल सकता है। हो सकता है स्क्वायर वेव दिया हो तो सबसे इजी स्क्वायर वेव वाला होता है, फिर उसके बाद ट्रायंगुलर वेव और उसके बाद साइनसोइडल वेव, ठीक है। तो जब आप स्क्वायर वेव को देते हैं तो इससे आपको पता लग जाता है कि पीक एम्पलीट्यूड कितना आएगा, ठीक है। पीक एम्पलीट्यूड जो वेव फॉर्म आएगी उसका पॉजिटिव हाफ में, नेगेटिव हाफ में पीक एम्पलीट्यूड कितना आएगा, ठीक है। और क्योंकि जो जैसे कि अगर मैं इसको यहाँ पर जीरो मान के और इसको टी बाई टू मानूँ तो जीरो से टी बाई टू सेम एम्पलीट्यूड है, है ना, एम्पलीट्यूड में कोई वेरिएशन नहीं है। उसके बाद टी बाई टू से लेकर टी तक भी सेम एम्पलीट्यूड है, कोई वेरिएशन नहीं है। तो टाइम, ये जो टाइम एक्सिस है, तो अगर हम टाइम के रेफरेंस को लेकर चलते हैं तो क्योंकि अब कोई वैल्यू चेंज नहीं हो रही, जीरो से T by two same amplitude है, इसका नाम दे देते हैं वी एम, है ना, और ऐसे ही जो नेगेटिव में है इसका माइनस वी एम कर देते हैं। हम्म, तो हमें टाइम के रेफरेंस में स्क्वायर वेव से नहीं पता चलता है, पर अगर हम इसको देखें ट्रायंगुलर वेव को, ट्रायंगुलर वेव में जैसे जैसे आपका टाइम इंक्रीज हो रहा है वैसे वैसे है ना जो इनपुट वोल्टेज है उसका एम्पलीट्यूड है वो वेरी कर रहा है। तो यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है, उसके बाद फिर डिक्रीज हो रहा है, है ना, यहाँ पर जीरो हो गया, ठीक है। उसके बाद फिर ये नेगेटिव साइड में इंक्रीज हो रहा है और फिर उसके बाद नेगेटिव साइड में डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, इस तरह का। तो यहाँ पर जो है हमें देखना पड़ता है कि इस टाइम में कितना इनपुट है, उसके बाद क्या स्विचिंग हुई है ना, डायोड ऑन हुआ या ऑफ हुआ, तो वो देखना पड़ता है कि पॉजिटिव हाफ में डायोड ऑन हो रहा है या नेगेटिव हाफ में डायोड ऑन हो रहा है, तो वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो कहने का मतलब ये है, स्क्वायर वेव से आपको पता लग जाता है कि मैक्सिमम जो एम्पलीट्यूड आएगा पॉजिटिव और नेगेटिव हाफ में वो क्या आएगा सर्किट में। और अगर बाकी जो दोनों हैं, जैसे वी आई, मतलब आप ट्रायंगुलर वेव इनपुट दे रहे हो या स्क्वायर वेव दे रहे हो, तो सेम एम्पलीट्यूड आएगा जो आपने स्क्वायर साइनसोइडल और ट्रायंगुलर वेव दे रहे हो इनपुट में, तो सेम एम्पलीट्यूड आएगा आउटपुट का, ठीक है, जो आपका स्क्वायर में आया। पर किस टाइम ऑन हुआ डायोड, किस टाइम ऑफ हुआ वो नहीं पता चलेगा, क्योंकि थ्रू आउट जीरो से टी बाई टू या तो ऑन होगा या ऑफ होगा, है ना। ऐसे ही टी बाई टू से लेकर टी तक, है ना, या तो ऑन होगा या ऑफ होगा। तो जैसे इसके लिए देख रहे हैं, अच्छा, तो इसमें तो है कि जीरो से टी बाई टू, है ना, अगर ऑन हो रहा है डायोड तो जीरो से टी बाई टू ये पूरी की पूरी वेवफॉर्म में डायोड ऑन रहेगा। यहाँ पर ऐसा नहीं है, है ना, यहाँ से जीरो से टी बाई टू अगर आइडल डायोड है तो ठीक है ऑन हो जाएगा, सारे टाइम ऑन रहेगा, ऐसे ही साइनसोइडल के लिए। पर अगर सिलिकॉन डायोड है तो किस टाइम ऑन होगा, तो जब इनपुट जो भी सिलिकॉन डायोड लिया है तो 0.7 वोल्ट से अगर ज़्यादा होगा तब ऑन होगा, है ना। तो एक टाइम यहाँ पर हम बना लेते हैं कि ये है हमारा 0.7 इस तरह करके। तो टी वन टाइम पे डायोड ऑन होगा, है ना, जीरो से टी वन ऑफ ही रहेगा, ठीक है। तो जैसे कि टी बाई टू से लेकर टी तक नेगेटिव उसमें है तो यहाँ पर ऑफ रहेगा, है ना, इस तरह का है। <coughs> तो ठीक है, अब बारी बारी से चलते हैं। तो सबसे पहले स्क्वायर वेव को ले लेते हैं और यहाँ पर जो parallel Clipper सर्किट हैं इसमें स्पेशल क्या है इसको समझते हैं। हम्म। तो अभी आइडल डायोड ले लेते हैं और वेवफॉर्म जो इनपुट जो ले रहे हैं इस सर्किट के लिए वो हम ये ले रहे हैं और डायोड हमारा आइडल डायोड है, ठीक है। तो सबसे पहले पॉजिटिव हाफ के लिए जीरो से टी बाई टू जब हम अप्लाई करेंगे तो जीरो से टी बाई टू, तो ये वी आई अप्लाई किया और वी आई की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो है वी एम, तो इसको इस तरह से रिप्लेस कर सकते हैं, तो वी एम आ गया। हम्म ठीक है। तो एक डीसी सोर्स की तरह होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, डायोड ऑन हो जाएगा। तो जब डायोड ऑन होगा तो इक्विवेलेंट सर्किट जो इसका बनाएंगे वो इक्विवेलेंट सर्किट कुछ इस तरह का बनेगा। तो मैं इसको इधर से हटा के इधर इक्विवेलेंट सर्किट बना देता हूँ। तो जीरो से टी बाई टू के केस में जो इक्विवेलेंट सर्किट है कुछ इस तरह का है। यहाँ पर डायोड ऑन हो गया, है ना, और ये हमारा आर है और इधर हमने जो वोल्टेज अप्लाई करी है वो है वी एम, ठीक है, क्योंकि जीरो से टी बाई टू जो इनपुट वोल्टेज है, है ना, वी आई वो इक्वल्स टू वी एम है, है ना, थ्रू आउट एक ही एम्पलीट्यूड है। और आउटपुट हम यहाँ पर देख रहे हैं। तो अब आउटपुट क्या आएगा, तो आउटपुट आएगा जब डायोड ऑन हो रहा है, है ना, तो जब डायोड ऑन हो रहा है तो डायोड ऑन हो रहा है तो क्या हो रहा है, तो ये शॉर्ट हो गया, तो शॉर्ट हो गया तो we not equals to बनेगा जीरो वोल्ट, ठीक है। अगर हम आर के अक्रॉस वोल्टेज लेते हैं, डायोड ऑन पे, ऑन होने पे आर के अक्रॉस वोल्टेज लेते हैं तो we are बोल सकते हैं। तो we are equals to क्या आएगा, अब इसमें आप के वी एल लगा सकते हो। तो ये तो यहाँ पर शॉर्ट है, है ना, तो इस, इस ब्रांच में तो कोई वोल्टेज नहीं है, है ना, वोल्टेज यानी वोल्टेज डिफरेंस जो है वो जीरो है। तो V R equals to V M बनेगा जो भी इनपुट पे अप्लाई कर रहे हो, तो सारी सारी वोल्टेज are के अक्रॉस आएगी, ठीक है। तो यही डिफरेंस है Parallel और सीरीज वाले में। तो सीरीज वाले में क्या है, सर्किट सेम है, बस हम जो आउटपुट ले रहे हैं यहाँ पर डायोड आ जाता है और आउटपुट जो ले रहे हैं हम रेसिस्टर के अक्रॉस ले रहे होते हैं। तो जब डायोड ऑन होता है, ठीक है, तो ये शॉर्ट हो जाता है, ठीक, और वी आई जो दे रहे हो वो आर के अक्रॉस आएगी, तो V naught equals to V I आएगा, है ना। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हम आउटपुट डायोड के अक्रॉस ले रहे हैं, ठीक है, Parallel में जो आउटपुट ले रहे हैं वो डायोड के अक्रॉस ले रहे हैं। सीरीज में हम जब रेसिस्टर के अक्रॉस अगर हम ले रहे हैं आउटपुट तो वो हमारा सीरीज Clipper सर्किट होता है, ठीक है जी। तो ठीक है, तो ये तो इक्विवेलेंट सर्किट बन गया इसका। तो V naught equals to zero, तो यहाँ से यहाँ तक जो है हमारा आउटपुट जो आया टी बाई टू तक, ये हमारा जीरो आया।
ठीक है। उसके बाद अब टी बाई टू से लेके टी तक, तो अब पोलैरिटी चेंज हो गई, इधर हो गया माइनस, इधर हो गया प्लस, तो अब क्या चेंज आएगा, है ना, तो वी आई जो है नेगेटिव हो गया इस केस में। तो अब हम बात कर रहे हैं टी बाई टू से लेके टी तक की, तो उसका इक्विवेलेंट सर्किट जो बनेगा वहाँ पर डायोड ऑफ हो जाएगा, ठीक है, और जो वी एम है, है ना, वो नेगेटिव हो गया, तो नेगेटिव है तो इसको नेगेटिव कर दिया, ठीक है। अब we note कितना है, है ना, अब ये पॉजिटिव साइड है, इधर वाली नेगेटिव साइड है, तो ये वाला टर्मिनल नेगेटिव हो गया, तो we note जो हमारा रेफरेंस है ये पॉजिटिव और नेगेटिव है, पर जो एक्चुअल में आ रहा है वो इसके अपोजिट आ रहा है, है ना, इधर वाला प्लस वाले से कनेक्ट है ये, तो we note equals to हो गया है हमारा वी एम, है ना, माइनस वी एम। तो we note इधर पॉजिटिव है, पर जब इसकी पोलैरिटी चेंज हो गई तो माइनस वी एम हो गया, तो यहाँ पर जो है जो ये वेवफॉर्म है ये एज it is यहाँ पर आ जाएगी। क्लियर है जी इतना। अब क्या हो अगर हम सिलिकॉन डायोड लें, तो जब सिलिकॉन लेंगे तो जब ये ऑन होगा, है ना, तो सिलिकॉन वाले में, अब दोबारा से इसको सिलिकॉन वाले को लेके कर लेते हैं, तो जब सिलिकॉन लेंगे तो जब ये ऑन होगा तो जीरो से टी बाई टू, है ना, जीरो से टी बाई टू, तो ये वाला केस बनेगा। इसको दोबारा से मैं इक्विवेलेंट सर्किट बना देता हूँ। यहाँ पर वी एम अप्लाई हुआ है जीरो से टी बाई टू में, और डायोड जो है ऑन हो गया, तो ऑन हो गया तो यहाँ पर क्या आ गया जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट। तो अब we note जो बनेगा, we note कितना बनेगा, है ना, we note equals to बनेगा जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है। और आर के अक्रॉस वोल्टेज कितनी आएगी, V M minus zero point seven. तो कभी कभी आप पूछ लेते हैं कि इस तरह का सर्किट दिया है तो आउटपुट ही नहीं पूछते, यही पूछ लेते हैं आर के अक्रॉस वोल्टेज कितनी है। तो अब यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप है जीरो पॉइंट सेवन का, ठीक है, तो V R equals to V M minus zero point seven, ये इसके अक्रॉस आएगी आर के अक्रॉस, ठीक है जी। तो जीरो पॉइंट सेवन है तो यहाँ पर जीरो पॉइंट सेवन बनाना पड़ेगा, और जीरो पॉइंट सेवन जो है अगर आउटपुट देख रहे हो तो इधर प्लस है इधर माइनस है, तो ये है ना पॉजिटिव आएगा। तो ये जो इसका जो पॉजिटिव में जो वोल्टेज आई है इसका जो पीक है वो है जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है, जीरो पॉइंट सेवन वोल्ट। क्लियर है जी। रिवर्स बायस में वैसा ही रहेगा जैसे कि हमने आइडल वाले डायोड के लिए देखा था, रिवर्स बायस में ये ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह का आएगा, तो रिवर्स बायस में ऑफ रहेगा तो सेम जो हमारा ओके, हम्म, तो इस तरह का रहेगा, ठीक है। तो V naught equals to again यहाँ पर माइनस माइनस वी एम, है ना, ये आएगा, ठीक है, इस तरह का। तो ये आइडल डायोड के लिए और सिलिकॉन डायोड के लिए हो गया, ठीक है। अब आते हैं ट्रायंगुलर वेव के लिए, तो अब इसको छोड़ देते हैं, है ना, इसको क्लियर कर देते हैं। अब आते हैं ट्रायंगुलर वेव के लिए। तो ट्रायंगुलर वेव के लिए भी पहले एक केस हम आइडल डायोड का लेके चलते हैं, फिर उसको सिलिकॉन बना देंगे, ठीक है। हो सकता है जर्मेनियम का भी आ जाए, तो सेम केस में कोई चेंज नहीं रहेगा, ठीक है। हाँ ठीक है, zero point three zero point seven का वो चेंज रहेगा, बाकी जो वेव फॉर्म है, है ना, वो आप दोनों की बना सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले जीरो से लेके टी बाई टू, तो ये इसको इनपुट पे दिया है यहाँ पर, तो वी आई जो है हमारा जीरो से टी बाई टू, तो जीरो से टी बाई टू जो सर्किट है, अभी डायोड को आइडियल डायोड ले रहे हैं, तो यहाँ पर भी जो सर्किट बनेगा हमारा, तो अब मैं इसको यहाँ पर ही मेंशन कर रहा हूँ। तो जीरो से T by two ideal diode है, आइडियल डायोड जीरो प्लस पे है ना, जीरो प्लस पे कुछ पॉजिटिव वोल्टेज है, पॉजिटिव वोल्टेज पे ये शॉर्ट हो गया, ठीक है। तो V naught equals to zero बना, तो यहाँ से यहाँ तक जो आउटपुट आएगा, ठीक है, जीरो से लेके टी बाई टू तक ये जीरो आएगा। क्लियर है जितना। फिर टी बाई टू से लेके <clears throat> टी तक पोलैरिटी बदल गई, इधर प्लस हो गया, इधर माइनस हो गया, है ना। तो अब डायोड क्या हो गया, ऑफ हो गया, डायोड ऑफ हो गया तो सर्किट से बाहर हो गया, ठीक है। तो we note equals to क्या बना, जो भी वी आई पे आ रहा है। देखो करंट तो कोई फ्लो नहीं हो रहा है ना, तो आर के अक्रॉस कोई वोल्टेज ड्रॉप होगा नहीं, ठीक है। यहाँ पर कोई रेसिस्टर वगैरह कुछ है नहीं, बस हम सीधा सीधा क्या देख रहे हैं, यहाँ इसके अक्रॉस वोल्टेज देख रहे हैं। कोई रेसिस्टर होता तो ठीक है, करंट फ्लो होती, वोल्टेज ड्रॉप होता, अभी कोई यहाँ पर कुछ भी नहीं है, है ना। तो यहाँ पर सिर्फ हम we note देख रहे हैं। तो जस्ट ऐसा है कि दो टर्मिनल हमने लिए हुए हैं इस तरह के, ओके, हम्म, तो दो टर्मिनल हमने लिए हुए हैं इस तरह के, है ना, और यहाँ पर इसके अक्रॉस हम वोल्ट मीटर लगा रहे हैं, तो इस तरह का है, ठीक है जी, इस तरह का। और यहाँ पर 230 वोल्ट आ रही है, है ना, इस तरह का। तो यहाँ से हम जो आउटपुट ले रहे हैं तो उसमें कोई करंट फ्लो नहीं हो रही है ना। तो इसमें बीच में आप कुछ भी लगा लो, है ना, कोई बल्ब लगा दो या कुछ भी लगा दो, अगर वो पूरी तरह से बाकायदा मैं यहाँ से अगर आउटपुट इसका ओपन है, ठीक है, तो उसके अक्रॉस जो वोल्टेज आएगी वो वही आएगी जो इनपुट पर दे रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर बीच में रेसिस्टर भी हो तो वो सेम केस बनेगा, है ना, बीच में रेसिस्टर या बल्ब है या कुछ है, ठीक है। तो स्विच के अक्रॉस देख सकते हैं, जैसे कि स्विच के अक्रॉस हम देखते हैं तो स्विच के अक्रॉस वोल्टेज वही आएगी जो इनपुट पे अप्लाई कर रहे हो। तो ऐसे ही यहाँ पर अब डायोड जो है, जो स्विच है, वो हमारा क्या हो गया, ऑफ हो गया। तो ऑफ हो गया तो स्विच के अक्रॉस जो वोल्टेज आएगी वही आएगी जो आप इनपुट पे अप्लाई कर रहे हो, यानी V I equals to, sorry V naught equals to V I. तो जो इनपुट यहाँ पर आ रहा है बिल्कुल सेम ऐसा ही आपको यहाँ पर प्लॉट कर देना है। हो गया जी प्लॉट। अब दूसरा केस, अब सिलिकॉन डायोड ले लेते हैं। तो सिलिकॉन डायोड लेंगे तो क्या चेंज आएगा इसको देख लेते हैं, ठीक है। तो जीरो से टी बाई टू, तो जीरो से टी बाई टू, जब जीरो से टी बाई टू करोगे तो सिलिकॉन डायोड के लिए, अब ये सिलिकॉन डायोड है तो सिलिकॉन डायोड ऑन कब होता है, जब वी आई है ना, जब इसके अक्रॉस सिलिकॉन डायोड के अक्रॉस पॉजिटिव में है ना। तो सबसे पहले आप क्या क्या देखना है, जब भी आपका डायोड लगा हो तो आपको देखना है पॉजिटिव हाफ में ऑन हो रहा है या नेगेटिव हाफ में ऑन हो रहा है, ठीक है। तो पॉजिटिव हाफ में ऑन हो रहा है, जीरो से टी बाई टू में ऑन हो रहा है। अब जीरो से टी बाई टू में कहाँ ऑन हो रहा है, तो अब इसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि इसके इस डायोड को ऑन करने के लिए मिनिमम कितनी वोल्टेज चाहिए। तो वी आई इक्वल्स टू और ग्रेटर देन 0.7 वोल्ट होगी तो ये सिलिकॉन डायोड ऑन होगा, अदरवाइज ऑफ रहेगा, ठीक है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इसमें दो सर्किट बना सकते हैं, जिसमें एक में डायोड को ऑन रखो और एक में डायोड को ऑफ रखो। तो मैं यहाँ सर्किट में प्लॉट कर देता हूँ।
ठीक है, इस तरह के केस में एक में डायोड को रखा ऑन, तो जब ऑन रखोगे तो 0.7 इस तरह का बन के आएगा और यहाँ पर आउटपुट देख रहे हो। दूसरा बना सकते हो सर्किट जिसमें डायोड ऑफ रख रहे हो, ठीक है, और यहाँ पर आउटपुट पे V output equals to V I आएगा, ठीक है, और इस केस में कितना आएगा, 0.7 आएगा। तो डायोड जब ऑन होगा तो 0.7 वोल्ट आएगा और जब डायोड ऑफ होगा तो V zero equals to V I आएगा। तो जो भी इनपुट पे अप्लाई कर रहे हो वो आएगा। क्लियर है जी। अब इसकी पोलैरिटी पे मैं नहीं जा रहा हूँ, है ना, तो ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्लस माइनस है, ठीक है, यहाँ पर प्लस माइनस और माइनस प्लस दोनों हो सकती हैं। तो प्लस माइनस में क्या है, अगर सिलिकॉन डायोड है और 0.7 से लेस है वोल्टेज तो उस केस में डायोड ऑन नहीं होगा, है ना, तो उसमें ये पोलैरिटी रहेगी। और जब नेगेटिव बायस दोगे तो पोलैरिटी माइनस प्लस रहेगी। तो ठीक है, मैं इस पर नहीं जा रहा हूँ, मैंने दो केस बना दिए। अब ये आपको आइडेंटिफाई करना है कि इस टाइम लाइन पे ये डायोड है ना कब ऑन हो रहा है। तो इसके लिए क्या कर रहे हैं, अब 0.7 से कंपेयर कर रहे हैं, तो 0.7 से कंपेयर कर रहे हैं तो पॉजिटिव में 0.7 से कंपेयर कर रहे हैं, तो एक लाइन यहाँ पर 0.7 के ड्रा कर दे, ये 0.7 की हो गई। अब इससे इनपुट को कंपेयर करा रहे हैं, तो ये टाइम है जहां पर इनपुट जो है 0.7 के इक्वल हो रहा है, यानी T1, और ये टाइम है, है ना, अब फिर वी आई इससे ग्रेटर हो गया 0.7 से, तो डायोड ऑन रहेगा। और उसके बाद फिर ये वाला है T2, यहाँ पर क्या हो रहा है, वी आई अब T2 से, मतलब वी आई जो है 0.7 से लेस जा रहा है इसके बाद, तो ये वाला टाइम है T2, तो 0 से T1 diode off रहेगा, तो ये वाला सर्किट फॉलो करेंगे। हम्म, T1 से T2 diode on रहेगा, तो ये वाला सर्किट फॉलो करेंगे। T2 से T by two diode again off हो जाएगा, तो ये वाला सर्किट फॉलो करेंगे नीचे वाला, और T by two से लेकर T तक भी डायोड ऑफ रहेगा, तो यही वाला सर्किट फॉलो करना है, ठीक है। तो अब सबसे पहले आते हैं 0 से T1 पे। 0 से T1 पे क्या होगा, डायोड ऑन नहीं होगा, क्योंकि जो VI है वो लेस देन है 0.7, तो VI क्या है हमारी, लेस देन है 0.7, तो ये ऑन नहीं होगा, ऑन नहीं होगा तो इस तरह का हो गया, ठीक है। तो V naught equals to V I बनेगा। तो यहाँ पर जो ये वाली वेव फॉर्म है, यहाँ पर देख रहे हो आप, ये वाली वेव फॉर्म, इसको एज it is बना दो, ठीक है। तो इसको आगे बढ़ाओ, ये T1 हो गया, इसको आगे बढ़ाओ, ये T2 हो गया, तो 0 से T1 तक ये इस तरह आएगी, ठीक है जी। और ये कहाँ तक जाएगी, ये जाएगी 0.7 तक, ये 0.7 वोल्ट हो गई, ऑलराइट। अब उसके बाद आगे चलते हैं, 0 से T1 हो गया, 0.7 वोल्ट हो गई यहाँ तक। अब T1 से T2 diode क्या हो रहा है, ऑन हो रहा है, तो ऑन हो रहा है तो ये इस तरह का हो जाएगा, है ना, क्योंकि VI जो है ग्रेटर देन 0.7 हो गई, तो अब VI जो है इक्वल्स टू और ग्रेटर देन 0.7 T1 के बाद से। तो अब हाँ, जब डायोड हमारा ऑन होगा, अब क्योंकि सिलिकॉन डायोड है तो सिलिकॉन डायोड है तो ये वाला सर्किट, ये वाला रेफर करेंगे, ओके, ये वाला रेफर करेंगे, है ना। तो इसको मैं हम्म तो यहाँ पर 0.7 हो गया, तो V naught equals to 0.7, diode on है तो इस वाले को रेफर कर रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक ये 0.7, और फिर टी टू से लेकर टी बाई टू, अब ये वाला सर्किट फॉलो करेंगे क्योंकि डायोड अगेन ऑफ हो गया, वी आई जो है लेस हो गया, ठीक है। तो इस तरह से बना सकते हैं। और इधर टी बाई टू से लेकर टी तक ऑफ ही है तो इस तरह का रहेगा, ठीक है। तो इसको मैं टाइम स्पेन में भी ऐसे डिवाइड कर सकता हूँ, जीरो से T one V I is less than zero point seven then V naught equals to V I. फिर टी वन से T two V I is greater और equals to zero point seven then V naught equals to zero point seven, ठीक है जी। फिर टी टू से टी बाई टू, ये वाला केस बनेगा ऊपर वाला, ठीक है, इसको रिपीट कर सकते हैं। फिर टी बाई टू से लेके टी टू तक वी आई तो लेस देन रहेगा zero point seven, all right, और वी नोट इक्वल्स टू हो जाएगा वी आई के, और वी आई क्या है यहाँ पर अब नेगेटिव है, टी बाई टू से लेके टी तक वी आई जो है नेगेटिव है, ठीक है। तो V naught equals to V I, ठीक है, जो कि अब नेगेटिव हो गया है, ठीक है, वो नेगेटिव एज it is आ जाएगा, ठीक है जी। अब उसकी जगह अगर आपको लेनी है ट्रायंगुलर वेव, तो इसको मैं रफ कर देता हूँ। इसके बाद अगर आपको लेनी है ट्रायंगुलर वेव के बाद आपको साइनोसॉइडल वेव लेनी है, तो साइनोसॉइडल वेव लेनी है तो इसमें भी कुछ नहीं करना है। इसमें अगर आपका ठीक है, अगर आपका आइडल डायोड है तो पॉजिटिव हाफ में कुछ नहीं आएगा, नेगेटिव हाफ में यही वेव फॉर्म आएगी, है ना, ये प्लॉट होगी जस्ट जो मैंने रेड में शो की है, ठीक है। और अगर ये सिलिकॉन डायोड है तो सिलिकॉन डायोड है तो यहाँ पर एक आपको, तो ये वाली है यहाँ पर टी वन, तो जीरो से टी वन डायोड ऑन नहीं होगा तो इनपुट जो है ये एज it is आएगा। तो जो मैंने रेड मार्क किया हुआ है ये आपका आउटपुट पे आएगा, और टी वन से लेके टी टू तक ये ऑन हो गया तो आउटपुट पे जीरो पॉइंट सेवन आएगा, और टी टू से लेके टी बाई टू वापस इनपुट जो भी है, है ना, क्योंकि वो लेस हो गया जीरो पॉइंट सेवन से, तो वो आउटपुट पे आएगा, और नेगेटिव में तो डायोड ऑन हो ही नहीं रहा तो वो सारा का सारा आउटपुट पे आएगा। क्लियर है? तो ये वेव फॉर्म बनेगी जो मैंने यहाँ पर रेड में शो किया है, ये आउटपुट वेव फॉर्म बनेगी अगर हम साइनोसॉइडल दे रहे हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से ऑब्जर्वेशन देख सकते हो कि जब अगर हम स्क्वायर वेव दे रहे हैं तो उससे पीक जो आ रहा है, है ना, तो पीक इसमें भी जब हमने सिलिकॉन डायोड लिया था तो जीरो पॉइंट सेवन इधर आ रहा था और इधर माइनस वी एम आ रहा था, ठीक है। ऐसे ही जब हमने ट्रायंगुलर वेव लिया तो जब भी जीरो पॉइंट सेवन पीक आ रहा था पॉजिटिव में और नेगेटिव में माइनस वी एम, ऐसे ही इसके साथ है, जब साइनोसॉइडल ले रहे हैं तब भी यही हो रहा है, ठीक है। हाँ, पर अगर किस टाइम पे ऑन हो रहा है किस टाइम पे ऑफ हो रहा है तो ये आपको इन दो में पता चलेगा, ठीक है, ट्रायंगुलर वेव में और दूसरा है साइनोसॉइडल वेव जब दे रहे हो तो उसमें क्या है, जीरो से टी वन डायोड ऑन नहीं हो रहा था, तो ऑन नहीं हो रहा था तो V naught equals to V I का रहेगा। जब ऑन हो रहा है तो जो भी इसके अक्रॉस है, है ना, सिलिकॉन के अक्रॉस जो भी थ्रेशोल्ड वोल्टेज है वो आउटपुट पे आएगी, ठीक है, इस तरह का रहेगा, ठीक है जी। अब आगे बढ़ते हैं।
हम्म अब ये सर्किट है एक यहाँ पर, तो V naught for the network of this, है ना, तो यहाँ पर निकालना है, वी नोट निकालना है। सबसे पहले जब पॉजिटिव हाफ देंगे तो अभी यहाँ पर आइडल डायोड ले लेते हैं इसको। जब आइडल डायोड ले रहे हैं तो वी आई, अब ये डायोड है ना, अभी क्या है, अब इस केस में आपको ध्यान से देना है कि अगर इनपुट है ना, <clears throat> तो मैं टाइम को ले लेता हूँ t equals to zero, T by two और टी। तो इन तीन केस में, यानी ये मैंने टी बाई टू ले लिया है और ये टी है, ठीक है। तो इन तीन टाइम पे जो इनपुट है वी आई की वैल्यू जीरो है। तो सबसे पहले इसको शॉर्ट कर लेते हैं। तो शॉर्ट करने का मतलब है V I equals to zero बनाया है ना, जीरो बनाकर देखते हैं कि यार आउटपुट कितना आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर एक इंटरनल बैटरी लगी हुई है, तो उस बैटरी का इस डायोड पर क्या इफेक्ट है, है ना, वो देख लेते हैं। तो जब हमने टी इक्वल्स टू जीरो किया है ना, t equals to zero, T by two और टी पे जो इनपुट है वो हमारा जीरो हो रहा है, है ना, यहाँ पर जीरो हो रहा है, टी बाई टू पे जीरो हो रहा है, यहाँ पर जीरो हो रहा है। तो जब जीरो इनपुट दे रहे हैं तो आउटपुट कुछ आ रहा है क्या? तो फोर वोल्ट की बैटरी इस डायोड को ऑन कर रही है, तो ऑन कर रही है तो ये शॉर्ट हो गया, तो वी नोट इक्वल्स टू आया फोर वोल्ट, है ना। अभी आइडल डायोड लेके कर रहे हैं तो फोर वोल्ट आएगा। तो अब हमारे पास एक यहाँ पर ये बन गया है बेसिक सा, ठीक है। अगर ये स्क्वायर वेव होती तो फिर तो ये वाला केस हमें नहीं मिलता, है ना। तो ये साइनसोइडल और ट्रायंगुलर वेव में ही पॉसिबल है कि t equals to zero, T by two और टी पे V I equals to zero है। तो यहाँ पर आउटपुट पे आ रहा है प्लस का फोर वोल्ट, है ना, तो इधर वाले प्लस है और इधर वाला माइनस है, तो प्लस का फोर वोल्ट आ रहा है। तो यहाँ पर फोर वोल्ट वाली एक लाइन ड्रा कर दो, ठीक है ना। तो इसको डैश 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 करके कर सकते हो, ये फोर वोल्ट वाली लाइन हो गई एक। तो आउटपुट पे पॉजिटिव आ रहा है जब इनपुट जीरो है, ठीक है। अब आते हैं पॉजिटिव हाफ में, देखते हैं कि डायोड कौन से पॉजिटिव हाफ में डायोड ऑन हो रहा है क्या, है ना। पॉजिटिव हाफ अगर आप देते हो तो डायोड ऑन होगा क्या, तो है ना, ओवरऑल की बात कर रहा हूँ। तो मैक्सिमम जो भी पॉजिटिव हाफ में है अगर उसको अप्लाई करते हो तो डायोड ऑन नहीं हो रहा है ना, क्योंकि ये इसको एक तरह से रिवर्स रिवर्स में कर रहा है, है ना, रिवर्स बायस कर रहा है। पर ये फोर वोल्ट जो है उसको फॉरवर्ड बायस कर रही है। तो मिनिमम कितना इनपुट चाहिए, तो कहने का मतलब है जब आपने t इक्वल्स टू जीरो पे V I equals to zero था, जब पहले जीरो इनपुट था और धीरे धीरे ये क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो V I equals to zero पे डायोड आपका ऑन था, है ना। तो अब क्या है, जब वी आई की वैल्यू को इंक्रीज करोगे तो वहां पर क्या हो रहा है, डायोड ऑफ हो रहा है। तो वो कौन सी वैल्यू है जिसपे डायोड ऑफ हो रहा है, ठीक है। तो अब वो वैल्यू है वी आई अगर हमारा equals to equals to four volt हो जाए या ग्रेटर फोर वोल्ट हो जाए, है ना। तो एक फोर वोल्ट वाली यहाँ पर लाइन ड्रा कर दी हमने, ये फोर वोल्ट वाली है क्योंकि इससे कंपेयर कर रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पर क्या हो रही है, स्विचिंग हो रही है, डायोड ऑन ऑफ हो रहा है। तो इसका नाम दे दिया टी वन, इसका नाम दे दिया टी टू। तो जीरो से टी वन डायोड ऑन रहेगा, है ना, क्योंकि अब मैं जीरो से टी वन को लेकर चल रहा हूँ। तो जीरो से टी वन जो है वी आई जो है लेस देन फोर वोल्ट है, तो लेस देन फोर वोल्ट है तो क्या होगा, डायोड जो है ऑन रहेगा। तो डायोड ऑन रहेगा तो V naught equals to four volt ही रहेगा। ठीक है जी? भाई आपने यहाँ पर वन वोल्ट दिया, है ना? तो वन वोल्ट दिया तो इसके अक्रॉस कितना आया? इसको ऑफ होने के लिए ये नो बायस होना चाहिए। नो बायस का मतलब है इसके अक्रॉस वोल्टेज जो है, या तो दोनों टर्मिनल पे वोल्टेज सेम हो जाए, इधर भी फोर वोल्ट हो जाए, इधर भी फोर वोल्ट है, ठीक है? तो नो बायस कंडीशन हो जाएगी, तो डायोड ऑन नहीं होगा, ठीक है? पर अभी क्या हो रहा है, अभी इधर हमने वन वोल्ट दिया, इधर फोर वोल्ट है, ऑन रहेगा, इधर टू वोल्ट दिया, इधर फोर वोल्ट है, है ना? जैसे वी आई को इंक्रीज करते जा रहे हैं, टू वोल्ट दिया, यहाँ पर टू वोल्ट हो गई, यहाँ पर फोर वोल्ट है, ऑन रहेगा। थ्री वोल्ट दिया, इधर फोर वोल्ट है, है ना, तब भी ऑन रहेगा। जब आप इधर फोर वोल्ट दोगे, इधर ही फोर वोल्ट दोगे तो नो बायस और डायोड ऑफ हो जाएगा, ठीक है, इस तरह का है। तो ओके, तो टी वन पे इसको मैं आगे यहाँ पर ड्रा कर देता हूँ, तो यहाँ पर ये फोर वोल्ट रहेगा, ठीक है, टी वन तक। टी वन के बाद क्या हो रहा है, टी वन के बाद अगर मैं इसको टी वन के बाद वी आई जो है इक्वल्स टू और ग्रेटर देन फोर वोल्ट हो रही है, तो इसका मतलब डायोड ऑफ हो जाएगा, रिवर्स बायस में चला जाएगा, तो ऑफ हो जाएगा, तो ये केस बनेगा, ठीक है। तो जैसे मैंने पहले बताया कि डायोड को ऑन करने के बाद एक सर्किट ड्रा कर लो और एक ऑफ करने के बाद सर्किट ड्रा कर लो, ठीक है। फिर आपको बस यही कंडीशन देखनी है और आउटपुट आप से कैलकुलेट कर सकते हो। तो ठीक है, उस मेथड से भी करेंगे, अभी फिलहाल इसको इधर ही ले लेते हैं। तो वी आई अब जो है ग्रेटर देन फोर वोल्ट हो गया, तो we note equals to कितना, तो we note equals to जो भी इनपुट पे आ रहा है, तो वी आई इक्वल्स टू यहाँ पर बन गया जो भी हमारे इनपुट पे आ रहा है, तो V I equals V naught equals to V I. तो ये है टी टू से लेके, सॉरी टी वन से लेके टी टू तक वी आई जो है वो ग्रेटर देन है ना और इक्वल्स टू फोर वोल्ट हो रहा है। तो जब ये फोर वोल्ट हो रहा है तो V naught equals to V I हो जाएगा, क्योंकि डायोड ऑफ हो गया। तो डायोड ऑफ हो गया तो ये तो हवा में ही है, अब एक ही टर्मिनल तो कनेक्ट है, दूसरा टर्मिनल है ही नहीं, तो वी नोट इक्वल्स टू जो भी हमारी यहाँ पर आ रही है, है ना, जो भी इसके अक्रॉस आ रही है वो सब आउटपुट पे आएगी, ठीक है। तो इक्वल्स टू वी आई, तो वी आई अब यहाँ पर क्या है, ये है, तो ये पूरा का पूरा इसको उठा के एज it is यहाँ पर लगा देंगे, तो यहाँ पर ये टी टू तक है, ठीक है, तो इसको एज it is उठा के इधर लगा देंगे। तो पीक 16 वोल्ट का ही आने वाला है, ठीक है, 16 वोल्ट पीक आएगा। फिर टी टू से लेके T by two, T two से लेके टी बाई टू, ये ऊपर वाला ही केस हो रहा है, है ना, तो ऊपर वाला ही केस हो रहा है, तो डायोड क्या हो गया, अगेन ऑन हो गया, ऑन हो गया, ठीक है। तो वी आई जो है वो हमारा लेस देन फोर वोल्ट हो गया, तो डायोड अगेन ऑन हो गया, ऑन हो गया तो V naught equals to again four volt बन गया, ठीक है, तो फोर वोल्ट बन गया, ये फोर वोल्ट आ गया।
अब आते हैं नेगेटिव में। जब यहाँ पर हम नेगेटिव हाफ, यानी अब हम बात कर रहे हैं टी बाई टू से लेके टी तक की, तो नेगेटिव हाफ अप्लाई किया, इधर प्लस इधर माइनस, तो ये तो डायोड को फॉरवर्ड ही बनाएगा, है ना। तो ये और ये दोनों वोल्टेज मिलके डायोड को क्या बनाएंगे, फॉरवर्ड बनाएंगे। तो थ्रू आउट टी बाई टू से लेके टी तक, है ना, हमारा डायोड ऑन रहेगा। तो ऑन रहेगा तो V naught equals to four volt रहेगा। क्लियर है इतना? तो ये वेवफॉर्म आ गई। अब जैसे मैंने बताया कि वो टेक्निक की सबसे पहले सर्किट को आपके हम सिलिकॉन डायोड लेके करेंगे और वो टेक्निक यूज़ करेंगे कि एक बार डायोड को ऑन करके देखेंगे, एक बार ऑफ करके, और दोनों के अलग अलग सर्किट बना लेंगे और उसके बाद जो आउटपुट आएगा उसको डायरेक्टली प्लॉट करते चलेंगे। ठीक है, तो ये हो गई वेवफॉर्म इसके लिए। अब आते हैं हम डायोड को सिलिकॉन ले लेते हैं। तो डायोड हमारा सिलिकॉन हो गया। तो अब दो केस बनेंगे, या तो डायोड ऑन होगा या ऑफ होगा। तो ऑन होगा तो क्या होगा और ऑफ होगा तो क्या होगा। तो यहाँ पर बना देता हूँ, यहाँ पर डायोड ऑन है, तो ऑन है तो ऑन है इस फोर वोल्ट के, है ना, तो इधर प्लस है इधर माइनस है, तो पोलैरिटी ये, ये इधर प्लस माइनस बनेगी। इधर फोर वोल्ट वाला है, ये फोर वोल्ट वाली बैटरी है, इधर हमने ये लगाया हुआ है, इधर हम आउटपुट देख रहे हैं। तो ये केस है जब डायोड ऑन है, ठीक है, ये आर है और we note देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो फोर वोल्ट की बैटरी है इधर, इधर जीरो पॉइंट सेवन है, तो we note कितना आया, हम्म, वो इधर माइनस इधर प्लस इधर प्लस इधर माइनस, तो दोनों अपोजिट पोलैरिटी में है, तो जो भी सबसे ज़्यादा होगा वही आउटपुट पे पोलैरिटी रहेगी। तो यानी we note equals to हमारा बन रहा है, अगर डायोड ऑन है तो we note equals to बन रहा है थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट, ऑलराइट। दूसरा केस है जब डायोड ऑफ रहेगा, तो यहाँ पर वी आई है, ठीक है, और वी आई कैपेबल नहीं है कि डायोड को ऑफ कर सके, ठीक है, तो फोर वोल्ट की वजह से अभी ऑन है, ठीक है। या दूसरा है कि we I support कर रही है उसको और, है ना, फॉरवर्ड बायस में बना रही है, तो जब नेगेटिव अप्लाई करेंगे तो फॉरवर्ड बायस में हो जाएगा, तो केस यही रहेगा, तो we out आपका थ्री पॉइंट थ्री रहेगा। तो जब भी आपका डायोड ऑन रहेगा तो आउटपुट थ्री पॉइंट थ्री रहेगा। जब डायोड ऑफ होगा तो उसका इक्विवेलेंट सर्किट यहाँ पर बना देते हैं, तो ये ओपन रहेगा, है ना, और ये बैटरी लगी हुई है फोर वोल्ट की, और तो आउटपुट जो देखोगे इधर, जो भी आप वी आई अप्लाई करोगे और जिस केस में भी डायोड ऑफ हो रहा है तो उस केस में V naught equals to V I रहेगा। हम्म? तो ठीक है, तो अब जीरो से टी बाई टू देख लेते हैं और फिर टी देख लेते हैं सिलिकॉन डायोड लेने के बाद। तो अब इस डायोड को ऑफ करने के लिए अब कितनी वोल्टेज चाहिए मिनिमम, है ना, तो इधर फोर वोल्ट है ना, तो यहाँ पर इस डायोड को अगर आप जो इसको फॉरवर्ड में है ना कर रहे हो, तो अगर आप पॉइंट सिक्स वोल्ट भी दे रहे हो तब भी ऑन नहीं होगा, है ना। तो इसको काउंटर करने के लिए अगर मैं वी आई की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल्स टू थ्री पॉइंट थ्री कर दूं, ठीक है, तो इक्वल्स टू में तो ऑन रहेगा, तो इसको ग्रेटर ही कर देते हैं। तो वी आई अगर आपका ग्रेटर देन थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट है, है ना, यहाँ पर जो टोटल वोल्ट है वो थ्री पॉइंट थ्री है, तो अगर थ्री पॉइंट थ्री होती है तो डायोड जो है आपका, है ना, जीरो पॉइंट जीरो से लेके जीरो पॉइंट सेवन वाले रीजन में चला जाएगा, यानी ऑफ हो जाएगा, इसके बीच में चला जाएगा। तो अगर आप वी आई को 3.3 वोल्ट देते हो तो यहाँ पर 3.3 से ज़्यादा, या 3.4 वोल्ट मान लेता हूँ, तो इधर 3.4 वोल्ट दिया, इधर 4 वोल्ट दिया, तो इसके अक्रॉस कितनी, 0.6 वोल्ट, 0.6 वोल्ट पे तो ऑन नहीं होगा, ठीक है। तो 3.3 वोल्ट से अगर ग्रेटर देते हो वी आई तो डायोड क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो ये लाइन जो हमने ड्रा करी है यहाँ पर लाइन ड्रा करनी पड़ेगी अब 3.3 की, ठीक है। तो T1 है, ये T2 है, तो 0 से T1, 0 से T1 VI जो है लेस देन है, है ना, 3.3 वोल्ट, तो डायोड ऑन रहेगा। जब डायोड ऑन रहेगा तो V naught equals to 3.3 volt आएगा। तो 0 से T1 है ना, जो आउटपुट है वो 3.3 वोल्ट आएगा। T1 से T2, T1 से T2 VI जो है आपका ग्रेटर देन 3.3 हो गया, 3.3 हो गया, तो अब डायोड हमारा ऑफ हो गया। तो अब ये वाला केस लेके चलेंगे, तो V naught equals to V I, तो यहाँ से लेके ये वाली जो पूरी पीक है ये एज it is यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। तो ये वाली भी 3.3 वाली लाइन है, ठीक है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि आप जब आप इनपुट जीरो दे रहे हो तो तब आउटपुट कितना आ रहा है, ठीक है। तो T equals to zero, zero, T by two और T पे वी आई जो है इक्वल्स टू जीरो है और V naught equals to three point three volt है, है ना। तो इन तीनों केस में ये वाला सर्किट रहेगा, ठीक है। तो सेम यहाँ पर भी ये वही है। तो टी बाई टू से लेके टी वन से लेके टी टू तक जो है वी आई जो है ग्रेटर देन है थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट और वी नोट इक्वल्स टू बन जाएगा हमारा वी आई के। तो ये वाला केस रहे, सॉरी हाँ ठीक है, V naught equals to V I, तो जो भी है ये वी आई वो आउटपुट पे आ गए। फिर टी बाई टू से लेके और टी तक, ठीक है, तो वही रिपीट होगा। अब क्या है, अब डायोड ऑफ ही रहेगा, है ना, क्योंकि अब यहाँ पर पोलैरिटी प्लस हो गई, इधर माइनस हो गई, ओ सॉरी इधर माइनस हो गई और इधर प्लस हो गई, तो डायोड हमारा क्या रहेगा, ऑन रहेगा, है ना। ये भी माइनस प्लस, तो इस पोलैरिटी को ही सपोर्ट कर रहा है, यानी इसको फॉरवर्ड बायस ही कर रहा है और फॉरवर्ड बायस कर रहा है, ठीक है। तो ये वाला केस, तो V naught equals to three point three volt रहेगा यहाँ तक, ठीक है। तो ये दोनों तरह से कर सकते हैं। तो आइडल अगर कुछ नहीं लिखा है डायोड पे तो आइडियल डायोड लेकर चलना है, अगर कुछ लिखा है सिलिकॉन लिखा है तो फिर सिलिकॉन लेकर चलना है, ठीक है। तो आप इसको स्क्वायर वेव देके भी देख सकते हो, तो एम्पलीट्यूड आपका 16 वोल्ट ही आएगा, ठीक है, और नेगेटिव में 4 वोल्ट आएगा। ये अगर आइडल डायोड लिया है और वेव फॉर्म जो दी है, स्क्वायर वेव दी है, तो यहाँ पर फिर 4 वोल्ट ही आएगा, ठीक है। अगर डायोड सिलिकॉन डायोड है और स्क्वायर स्क्वायर वेव दे रहे हो तो आउटपुट 16 वोल्ट आएगा पॉजिटिव हाफ में 0 से टी बाई टू और टी बाई टू से लेकर टी तक 3.3 आएगा, ठीक है। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं।
अब ये सारे के सारे सर्किट जो हैं बॉलस्टेड में है, है ना। तो मैंने अभी तक जो सोल्व किया था, अभी ये वाला मैंने क्वेश्चन देखा है और दूसरा क्वेश्चन मैंने किया है, आ, ये वाला नहीं किया, आ, ये वाला किया है, ये वाला किया है, आ, ये इसको पॉजिटिव नहीं, नहीं ये वाला नहीं, ये वाला किया है, सॉरी हाँ ये वाला किया है। तो एक मैंने ये वाला सोल्व किया है और एक मैंने ये वाला सोल्व किया है, ठीक है। अब ऐसे ही कितने कॉम्बिनेशन बन सकते हैं बायस्ड में। अब जैसे कि यहाँ पर पोलैरिटी है ना, डायोड की पोलैरिटी, तो इन दोनों की पोलैरिटी चेंज करके चार कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। तो ये कॉम्बिनेशन है, ये है और ये है, है ना। तो इनकी वेवफॉर्म किस तरह आएगी तो आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं। तो थोड़ा सा इसके एनालिसिस करेंगे, है ना, कि भाई वी आई हमने पॉजिटिव दे रहे हैं तो जो इनपुट है वो ये वाला है, साइनसोइडल इनपुट रहेगा, ठीक है। तो उसके करस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या आ रही है वो आप देख सकते हैं, ठीक है जी। तो इनकी प्रैक्टिस आप खुद कर सकते हैं। तो मैंने जैसे ये सोल्व किया है तो ऐसे ही आपको ये देखना है। तो ये नेगेटिव हाफ में ये भी ऑन हो रहा है, पर यहाँ पर जो वोल्टेज जो अप्लाई हो रही है ये एक्चुअली डायोड को रिवर्स बायस कर रही है। तो T equals to zero, T by two और टी पर, है ना, अगर मैं इसको टी बाई टू मानता हूँ और इसको टी मानता हूँ और इसको जीरो मानता हूँ तो वी आई जो है इक्वल्स टू जीरो रहेगा, पर we not equals to कितना बनेगा, ये डायोड को ऑन करेगा या ऑफ करेगा, ठीक है। तो ये डायोड को ये वाली जो वोल्टेज दी है, है ना, ये इसको रिवर्स बायस बना रही है, तो डायोड ऑफ रहेगा तो वी नॉट इक्वल्स टू भी जीरो ही रहेगा, यानी वी आई के रहेगा। हम्म। फिर पॉजिटिव हाफ में तो ये ऑन होने से रहा, तो पॉजिटिव हाफ में, है ना, तो जब ऑन होने से रहा तो पॉजिटिव हाफ में ऑफ रहेगा, तो जो भी वी आई है वो we note पे आएगी। तो ये पूरी की पूरी, है ना, जीरो से टी बाई टू तक ये यहाँ पर आउटपुट पे आ रहा है। फिर उसके बाद जब नेगेटिव बायस में जाएगा तो नेगेटिव बायस में जब तक वी आई, है ना, ग्रेटर देन we नहीं हो जाएगा तब तक ये डायोड ऑन नहीं होगा, और जब तक ऑन नहीं होगा तब तक ऑफ ही रहेगा, तो वी आई नेगेटिव में भी आएगा। तो यहाँ से यहाँ तक ये इसमें दिखाई दे रहा है नेगेटिव में आ रहा है। पर जहाँ पर भी वी आई अगर ग्रेटर देन we हुआ नेगेटिव में, है ना, तो इसको माइनस भी, इसको भी माइनस में लगाना पड़ेगा, नहीं तो माइनस माइनस कुछ भी नहीं लगा रहा तो V I greater than V रहेगा। तो उस केस में क्या होगा, डायोड आपका ऑन हो जाएगा। जब ऑन हो जाएगा तो ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल, ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल, तो ये क्या बना देगा, ये जो वेवफॉर्म है ये वी की है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक टी वन से लेकर टी टू जब हमारा डायोड ऑन है नेगेटिव हाफ में तो आउटपुट रहेगा इक्वल्स टू माइनस we के, तो ये माइनस we के है। फिर उसके बाद फिर वोल्टेज लेस हो जाएगी वी से, तो डायोड अगेन ऑन, डायोड जो है अगेन ऑफ हो जाएगा, और ऑफ हो जाएगा तो V naught again equals to V I के बन जाएगा। तो ये वाली वो शो कर रही है, ठीक है। तो ऐसे ही आप इन सबको देख सकते हो। हम्म, चलिए और आगे चलते हैं अब। हाँ, ये सर्किट कई बार आया हुआ है एग्जाम में। तो अब यहाँ पर हम एक वेवफॉर्म ले लेते हैं, तो मैं ट्रायंगुलर ले लेता हूँ, साइनसोइडल भी ले सकते हैं, है ना। तो मैं ट्रायंगुलर वेवफॉर्म ले लेता हूँ।
और साइनसोडल भी उसी तरह बनेगी। अच्छा, यहाँ पर we one और we to दिया है, कंडीशन दी है V one is greater than V two, चलो है ना, ऐसी कंडीशन मान लेते हैं, नहीं माननी है तो ठीक है, we one, a, we to दोनों अलग अलग हैं, पर रिलेशन बना दिया है, फिर उसमें कंफ्यूजन होता है, बच्चा ये कहता है कि भाई कौन सा ग्रेटर है कौन सा लेस है ना, इसमें क्या जाता है, ठीक है। तो ठीक है, ये कंडीशन दे दी, V I less than V two भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जीरो से टी बाई टू, यहाँ से टी, तो जीरो से टी बाई टू कौन सा डायोड ऑन होगा, इसका नाम दे देते हैं डी वन, इसका नाम दे देते हैं डी टू। तो आप जीरो से टी वन के लिए देख सकते हैं। तो जीरो से टी वन के लिए मैं इक्विवेलेंट सर्किट बना रहा हूँ, जीरो से टी बाई टू, ये वाला ऑन होगा, ये तो ऑन होगा ही नहीं, डी टू तो ऑन होगा ही नहीं, तो इसको तो सर्किट से बाहर कर देते हैं, सिर्फ अभी ये वाला बनाते हैं। तो जीरो से टी वन पे हम सर्किट देख लेते हैं, ये हमारा सर्किट रहेगा। डायोड को आइडियल डायोड ले रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर ये वी है और यहाँ पर ये है, और यहाँ पर हम we note देख रहे हैं, ठीक है जी। तो जीरो से टी बाई टू ये डायोड ऑन हो सकता है पॉजिटिव हाफ में, है ना, इसके पीक है वी एम। तो अब इसको ड्रा करते हैं यहाँ पर, हाँ जी। तो अब ये ऑन कब होगा, तो ये तो ठीक है कि जीरो से टी बाई टू में ये वाला डायोड डी वन ऑन होगा, पर डी टू तो ऑन होगा ही नहीं, तो ऑन होगा ही नहीं तो इसको तो बाहर ही कर दिया सर्किट से, है ना। जब ऑन नहीं होगा तो इसका तो फिर आउटपुट पर कुछ इफेक्ट आने वाला नहीं है, ये तो हवा में लटका रहेगा, तो इसका इफेक्ट आएगा, है ना, डी वन का। तो अब डी वन ऑन होता है कब होगा, जब इनपुट we आई जो है ग्रेटर देन we one होगा, है ना, क्योंकि ये वी आई क्या कर रहा है, इसको रिवर्स बायस कर रहा है, ठीक है। तो जो सॉरी जो वी वन है वो इस डायोड को डी वन को रिवर्स बायस कर रहा है। जब रिवर्स बायस कर रहा है तो जब इसको इनपुट पे अगर मैं वोल्टेज we one से ग्रेटर देता हूँ तो इसको फॉरवर्ड बनाएगी, और फॉरवर्ड बनाएगी तो ये डायोड ऑन हो जाएगा और आउटपुट पे हमें मिलेगा we one, है ना। तो अब यहाँ पर दो केस बन रहे हैं, तो एक लाइन में यहाँ पर ड्रा कर देता हूँ और इसका कलर चेंज कर देते हैं, इसका कलर चेंज कर देते हैं ये वाला। तो ये वोल्टेज जो है ये है we one. तो जब इनपुट जो है वी आई है ये, जब इनपुट आपका we one से लेस है तो डायोड ऑन नहीं होगा, डायोड ऑन नहीं होगा तो ओपन रहेगा। तो ये इस तरह बिहेव करेगा। इसको मैं अभी इस तरह दिखा देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह का है। तो ये वाला केस बन रहा है टी वन तक के लिए, और ऐसे ही एक केस टी टू तक के लिए। तो जीरो से टी वन वाला जो केस है, जीरो से टी वन हम देख रहे हैं, तो वी आई जो है वो लेस देन है we one के, तो we note equals to बनेगा वी आई। डायोड तो ऑन हुआ नहीं, तो V naught equals to V I, तो V naught equals to V I यानी ये वाली wave form as it is यहाँ पर आ जाएगी। तो ये वाली एज it is यहाँ तक आ गई। ये कहाँ तक है, इसका पीक we one तक। टी वन से टी टू, ठीक है, तो टी वन से टी टू क्या हो रहा है, टी वन से टी टू जो वी आई है वो ग्रेटर देन we one हो गई, तो डायोड ऑन हो गया, तो ऑन हो गया तो अब ये इस तरह का हो गया। ठीक है, तो V naught equals to V one आ गया, तो V naught equals to V one बन जाएगा। तो टी वन से लेके टी टू तक थ्रू आउट ये क्या रहेगा, डायोड ऑन रहेगा और आउटपुट हमारा we one आएगा। ठीक है, तो इस तरह का। फिर टी टू से लेके टी वन, तो जो ये केस यहाँ पर जीरो से टी वन बन रहा है वही हमारा टी टू से लेके टी बाई टू बनेगा, सेम केस। ठीक है, तो उसमें फिर वापस जो इनपुट है यानी इनपुट है ये वाला, तो एज it is ये यहाँ पर आ गया। क्लियर है इतना? तो ये तो हो गया हमारा पॉजिटिव हाफ के लिए जीरो से टी बाई टू। ऐसे ही फिर नेगेटिव हाफ के लिए, अब टी बाई टू से लेके टी तक क्या होगा, जब नेगेटिव वोल्टेज दोगे, ये वाली नेगेटिव वोल्टेज है, इधर माइनस करोगे इधर प्लस करोगे तो डी वन तो ऑन होने से रहा, डी टू he on होगा, है ना। तो इसको सर्किट से बाहर कर देते हैं, अब इसको हटा देते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर इसको रिप्लेस कर देते हैं। तो अब हमारा जो है ये सर्किट बन रहा है टी बाई टू से लेके टी तक के लिए, और यहाँ पर जो है ये बन गया, और बैटरी है इसकी अपोजिट साइड में, और इसका नाम है we to. ठीक है जी, ठीक है। अब ये डायोड ऑन कब होगा, जब वी आई आप दे रहे हो, इधर माइनस दे रहे हो, इधर प्लस दे रहे हो, है ना, वी आई आप इंक्रीज करते जा रहे हो, तो वी आई को, कितनी वी आई हो, अब ये we to जो है इस डायोड को क्या कर रहा है, रिवर्स बायस कर रहा है। अब रिवर्स बायस कर रहा है तो अब क्या करें, तो रिवर्स बायस करें तो इसको फॉरवर्ड बायस करना है। फॉरवर्ड बायस किससे होगा, जो वी आई की वैल्यू से। तो वी आई अगर आपका ग्रेटर we to हो जाए तो ये डायोड ऑन हो जाएगा, और वी आई अगर आपका लेस देन we to रहेगा तो डायोड ऑफ रहेगा, ऑफ रहेगा तो V naught equals to V I आएगा। तो एक लाइन यहाँ पर ड्रा कर देते हैं, ये मैं एक और लाइन ले लेता हूँ, ये लाइन है हमारी we to वाली। ठीक है, तो इसको मान लेते हैं कि ये हमारा टी थ्री, इसको मान लेते हैं ये है हमारा टी फोर, तो और ये वाली जो है we to है। ठीक है, ये we to है, और ठीक है जी। अब आते हैं टी थ्री पे, तो ये टी थ्री है, ये टी फोर है, हम्म, और ये यहाँ पर टी हो गया। ठीक है जी, तो टी बाई टू से लेके ये आपको दिख रहा होगा, है ना, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि दिख रहा है आपको, तो टी बाई टू से लेके टी थ्री, तो इसको मैं रफ कर देता हूँ ज़रा। हम्म, टी बाई टू से लेके टी थ्री, वी आई जो है वो लेस देन है, है ना, we to से, तो V I less than V two है तो डायोड ऑन नहीं होगा, तो डायोड ऑन नहीं होगा तो सर्किट हमारा इस तरह का रहेगा।
है ना, टी टू से लेके टी थ्री we आई जो है लेस देन है we to के, तो डायोड तो ऑन होगा नहीं, ये क्योंकि ये we to क्या कर रहा है, इसको रिवर्स बायस बना रहा है, और वी आई भी जो दे रहे हैं, जो फॉरवर्ड बायस बना रही है डायोड को, वो we to से लेस है, तो रिवर्स बायस ही रहेगा। तो we not equals to बनेगा हमारा V naught equals to V I के, डायोड ऑफ है तो V naught equals to V I. तो यहाँ से यहाँ तक जो भी है टी बाई टू से लेके ये वाली जो है वेव फॉर्म, ये एज it is यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। और कहाँ तक जाएगा ये, we to तक, तो ये we to तक आ गया, ठीक है जी। टी थ्री से लेके टी फोर, टी थ्री से लेके टी फोर, वी आई जो है वो ग्रेटर हो गया we to से, डायोड ऑन हो गया, डायोड ऑन हो गया तो ये शॉर्ट हो गया। अब we not equals to इधर अब इसके अकॉर्डिंग माइनस पोलैरिटी है, इधर प्लस पोलैरिटी है, और रेफरेंस में हम प्लस माइनस ले रहे हैं तो यानी नेगेटिव we to, तो V naught equals to minus V two आया। तो यहाँ पर ये टी बाई फोर तक ये रहेगा। फिर टी बाई फोर से लेके टी तक अगेन ये वाला केस बनेगा, ये वाला केस, तो सेम केस है ये टी फोर से लेके टी तक के लिए, ठीक है। तो जो भी इनपुट पे है ये एज it is, ये एज it is यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। तो ये हमारी वेव फॉर्म बन गई। तो ये है पॉजिटिव हाफ में और ये वाली जो है नेगेटिव हाफ में, ठीक है। और इसमें हमने माना कि we one जो है ग्रेटर देन we to है, तो we one थोड़ा ऊपर आना चाहिए था, ठीक है, पर मेरा यहाँ पर ही उल्टा हो गया, तो ये ऐसा हो गया, ठीक है। चलो, अ, है ना, और इसमें ग्राफ में देख रहे हैं तो ठीक है, इस वाले कंडीशन को लेकर चल सकते हैं। तो ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है और साइनोसॉइडल वेवफॉर्म को लेके आता है, तो यहाँ पर साइनोसॉइडल वाले भी बना सकते हो, तो इसको साइनोसॉइडल बना लो, ठीक है। तो कोई चेंज नहीं आएगा, बस थोड़ा टी वन इधर थोड़ा सा इधर हो जाएगा, टी टू थोड़ा सा इधर हो जाएगा, टी थ्री थोड़ा सा इधर हो जाएगा और टी फोर थोड़ा सा इधर हो जाएगा, इस तरह शिफ्ट हो जाएंगे। बाकी यहाँ पर थोड़े से कर्व आ जाएंगे। अभी यहाँ पर स्ट्रेट, अ, लीनियर लाइन है, है ना, लाइन है बेसिकली, और इस तरह का, तो इस तरह का बन जाएगा, ये साइनोसॉइडल के लिए हो जाएगा। हम्म, केस सेम रहेंगे। अब यहाँ पर सिलिकॉन भी बना सकते हो, तो सिलिकॉन बना सकते हो, अगर सिलिकॉन डायोड ले रहे हो तो क्या करेंगे, अब सिलिकॉन डायोड के लिए देख लेते हैं। तो अगर सिलिकॉन डायोड है तो सिलिकॉन डायोड को ऑन होने के लिए है ना यहाँ पर 0.7 और चाहिए, तो we to तो चाहिए चाहिए, साथ में 0.7 और चाहिए, तो ये वाली लाइन बन जाएगी, सॉरी V one plus zero point seven वाली, ये बनेगी V one plus zero point seven वाली अगर सिलिकॉन डायोड बना देते हैं तो, और इधर V two plus zero point seven वाली बनेगी, ठीक है। बस ये चेंज आएगा, अगर सिलिकॉन डायोड ले लेते हैं तो सिर्फ ये चेंज आएगा, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, इसको तो आप कर लेंगे, इसके लिए देखते हैं। यहाँ पर एक र-, इन्होंने एक जो बैटरी है, अब तक हमने यहाँ पर लगाई हुई थी, अब ये ऊपर लगा दी है, तो अब इसमें क्या चेंज आएगा उसको देख लेते हैं। तो डायोड को सिलिकॉन लिया हुआ है, ठीक है, अच्छी बात है, है ना। तो एक बार इस सर्किट को मैं दोबारा से, अ, ड्रा कर देता हूँ, रीड्रा कर देता हूँ।
ओके ओके, थोड़ा सा सेंसिटिव हो रहा है। हम्म, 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 ठीक है, तो मैं इसको रिड्रा कर देता हूँ। रिड्रा करने के लिए मैं एक यहाँ पर, अ, ये 2.2, ये 3, अ, वोल्ट ले लेता हूँ। इधर सिलिकॉन का है, ठीक है, सिलिकॉन डायोड है। अब यहाँ पर दो केस देख लेते हैं। तो एक बार सिंपल वे है, एक बार डायोड को ऑन करके देख लेता हूँ, एक बार ऑफ करके देख लेता हूँ, ठीक है। तो ठीक है, मैं इसको अभी ऑन करके बना देता हूँ, इधर इसमें चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पर ये है ऑफ वाला केस, ओके, हाँ जी, ये है ऑफ वाला केस जब डायोड ऑफ है, ठीक है। तो यहाँ पर 3 वोल्ट है। तो वी आई अगर कुछ अप्लाई कर रहे हो जिसकी वजह से जो डायोड है ऑफ है, तो आउटपुट कितना आएगा, वी नोट इक्वल्स टू बनेगा, यहाँ पर 3 वोल्ट वाला है, करंट तो फ्लो नहीं हो रही है, तो करंट फ्लो नहीं हो रही तो आर के अक्रॉस तो कोई वोल्टेज डेवलप होगी नहीं, है ना। तो वी आई माइनस थ्री आएगा, तो V naught equals to V I minus three, ठीक है। तो जब भी डायोड ऑफ होगा तो आउटपुट आएगा वी आई माइनस थ्री, ठीक है। अब वी आई भी हो सकता है नेगेटिव हो तो नेगेटिव नेगेटिव ऐड हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है वी आई और इससे लेस हो तो ठीक है, वो उसमें से माइनस थ्री होकर रिजल्ट नेगेटिव भी आ सकता है, है ना, ठीक है। दूसरा केस है जब डायोड ऑन हो रहा है, तो ऑन हो रहा है तो यहाँ पर 3 वोल्ट का है और ये डायोड जो है सिलिकॉन वाला ये ऑन हो रहा है, तो ये केस बनेगा। और आउटपुट जो आएगा वो आएगा जब डायोड ऑन हो रहा है तो 0.7 वोल्ट आएगा आउटपुट, ठीक है। बस ये है। अब इसमें कंडीशन देखनी है कि कब डायोड ऑन हो रहा है और कब डायोड ऑफ हो रहा है। तो अब देख लेते हैं कि ये डायोड ऑन किसमें होगा, पॉजिटिव हाफ में ही ऑन होगा। तो जब पॉजिटिव हाफ दे रहे हैं तो डायोड ऑन हो रहा है, है ना। तो ऑन कब हो रहा है, ऑन होने के लिए कितनी वोल्टेज चाहिए, तो 3 तो ये है जो डायोड को रिवर्स बायस बना रही है, और 0.7 इसको ऑन होने के लिए चाहिए। तो एक बार 3 वोल्ट तो मिनिमम 3 वोल्ट वी आई चाहिए, इसको न्यूट्रलाइज कर दे, और 0.7 और चाहिए जो सिलिकॉन डायोड को ऑन कर दे, तो इनपुट पे 3.7 वोल्ट चाहिए पॉजिटिव हाफ में, ये बनेगा। तो यहाँ से यहाँ तक मैंने टी वन मान लिया, इसको मैंने टी टू मान लिया, तो 0 से टी वन, तो 0 से टी वन वाला क्या केस रहेगा, डायोड तो ऑन हुआ नहीं, 0 से टी वन, तो ये वाला केस रहेगा। तो वी नोट इक्वल्स टू आएगा V I minus three volt, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो है V I minus three volt, तो अब इसमें एक और चीज देख सकते हैं, है ना। अगर मैं इसको जीरो देता हूँ तो जीरो देता हूँ तो डायोड तो मेरा ऑन नहीं हो रहा है ना, तो आउटपुट जो है मेरा इक्वल्स टू क्या रहेगा, अगर मैं इसको जीरो करता हूँ, क्योंकि अब जीरो पे भी चेक कर लेते हैं कि जीरो पे क्या आएगा। तो t equals to zero, T by two और टी पे जो वी आई है मेरा इक्वल्स टू जीरो है। तो जब जीरो कर रहे हैं तो जीरो पे हम ये देख रहे हैं, है ना। तो ये क्या कर रहा है, ये थ्री वोल्ट इसको क्या कर रहा है, ऑफ कर रहा है। तो आउटपुट पे कितना आ रहा है ये बताओ, आउटपुट पे कितना आ रहा है, ये तो है थ्री थ्री वोल्ट वाला। जब इनपुट आप जीरो दे रहे हो तो आउटपुट पे कितना आ रहा है, क्या ये डायोड ऑन हो रहा है, ये देखो जरा, इधर माइनस दिया हुआ है, इधर आपने प्लस दिया हुआ है, तो डायोड तो ऑन होगा नहीं, इधर प्लस चाहिए इधर माइनस चाहिए डायोड को ऑन होने के लिए, तो ऑन नहीं होगा तो क्या है, ओपन है, है ना, तो ओपन है तो ये वाला केस है। तो आउटपुट पे कितना, आउटपुट पे माइनस थ्री वोल्ट है, कोई करंट फ्लो नहीं हो रही है, पर ये जो थ्री वोल्ट वाली बैटरी है ये क्या कर रही है, ये थ्री यानी पॉजिटिव इधर आएगा डायोड के अक्रॉस और नेगेटिव इधर आएगा, तो we note जो आएगा वो हमारा कितना आ रहा है, थ्री वोल्ट। कब, जब टाइम जीरो, टी बाई टू और टी, जब हमारा इनपुट जब हमारा जीरो हो, तो तीन केस में इनपुट जीरो है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, है ना। ठीक है, तो इसको आगे बढ़ाते हैं। तो हमें अब थोड़ा सा रेफरेंस पॉइंट मिल गया we note पे, यानी जब टाइम हमारा जीरो है तो आउटपुट आ रहा है माइनस थ्री, यहाँ पर माइनस थ्री वाली लाइन एक प्लॉट कर दो। ऐसे ही इस पर है टी बाई टू, यहाँ पर भी माइनस थ्री है, है ना, और एक ये है टी, यहाँ पर भी माइनस थ्री है। हम्म, तो ये टी बाई टू है, ये सॉरी ये टी है, ये टी बाई टू है। ठीक है, अब जीरो से टी वन इनपुट आपका इंक्रीज होता जा रहा है, इनपुट इंक्रीज हो रहा है पर डायोड अभी ऑन नहीं हुआ है ना। ये वाला सर्किट लेके चल रहे हैं, इसको मैं रफ कर देता हूँ। हम्म, हम्म, इसको भी हटा देते हैं, ये हमारा केस बन गया, यहाँ पर हमने केस प्लॉट भी कर दिया। तो अब आते हैं, तो जीरो से टी वन, जीरो से टी वन जब आपने इनपुट कुछ पॉजिटिव देना शुरू किया तो इधर प्लस आएगा, इधर माइनस आएगा। तो जब प्लस दे रहे हो तो आउटपुट पे क्या आएगा, तो आउटपुट पे जब जीरो दिया था जब थ्री वोल्ट आ रहा था, माइनस थ्री वोल्ट। अब जैसे जैसे वी आई को आप इंक्रीज करते जा रहे हो तो वी आई को इंक्रीज करते जाओगे पर डायोड अभी ऑन है, है ना, थ्री पॉइंट सेवन से लेस है, तो वी नोट इक्वल्स टू आएगा V I minus three volt. क्या आ रहा है, V I minus three volt. तो टी वन से ये थ्री वोल्ट वाली लाइन है, तो टी वन वाली लाइन है ये, तो टी वन से जस्ट पहले तक ये थ्री वोल्ट कंप्लीट हो जाएगा। और टी वन पे एक्चुअली थ्री पॉइंट सेवन जब आ जाएगी टी वन पे, तो ये डायोड ऑन हो जाएगा और आउटपुट पे जीरो पॉइंट सेवन आएगा। तो इसको थोड़ा सा और ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पर ये जीरो पॉइंट सेवन है, ठीक है ना, टी वन से थोड़ा ऊपर। तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं यहाँ पर प्लस थ्री वोल्ट दे रहा हूँ, है ना, तो output V naught equals to कितना आएगा। अगर वी आई मैंने इंक्रीज करते करते मैं थ्री वोल्ट ले गया, ठीक है, तो थ्री पॉइंट सेवन तो अभी नहीं ले गया, यानी टी वन से पहले ही है ये थ्री वोल्ट जो इनपुट पे अप्लाई करिए पॉजिटिव, इधर देख रहे हो, तो प्लस थ्री वोल्ट दिया तो ये जो थ्री वोल्ट इसको जो डायोड को रिवर्स बायस में कर रहा था ये न्यूट्रलाइज हो गया, न्यूट्रलाइज हो गया तो इधर आपने थ्री वोल्ट दिया, इधर थ्री वोल्ट दिया, तो V naught equals to zero volt बनेगा। तो यहाँ पर ये, ये जीरो वोल्ट है, ठीक है, टी वन से जस्ट पहले। पर टी वन पे क्या हो रहा है, टी वन पे ये थ्री पॉइंट सेवन हो रहा है, इस डायोड को ऑन कर रही है, ऑन कर रही है, तो अब ये वाला केस आ गया, तो V naught equals to zero point seven. तो टी वन से लेके टी टू तक, है ना, टी वन से लेके टी टू तक ये हमारा जीरो पॉइंट सेवन ही रहेगा आउटपुट, ठीक है। तो इसको मैं डार्क कर देता हूँ इस तरह का, ठीक है जी। फिर टी टू से लेके टी बाई टू तक क्या हो रहा है, डायोड हमारा दोबारा ऑफ हो गया, तो ये V naught V I minus three बन गया, ठीक है। तो टी टू से जस्ट थोड़ा सा आगे जाके ये क्या होगा, जीरो होगा, है ना, और टी बाई टू तक वापस फिर माइनस थ्री तक आएगा, ठीक है। तो इस बात को थोड़ा देखना, इधर टी वन से पहले जीरो पे जा रहा है, इधर टी टू के बाद जीरो पे आएगा, ठीक है। तो इस तरह का है। फिर टी बाई टू से लेकर टी तक क्या हो रहा है, डायोड ऑफ रहेगा, ऑफ रहेगा तो ये एज it is output पे आ जाएगा। अच्छा, थ्री वोल्ट ये और इधर पोलैरिटी ये है माइनस प्लस, है ना, ये तो है ही नहीं कुछ, इधर वी आई है, है ना। तो अब मैं देख रहा हूँ टी बाई टू से लेके टी तक, तो वी आई की जो वैल्यू है, अब ये वाला केस रहेगा, तो वी आई है माइनस और ये है प्लस, डायोड ऑफ रहेगा, तो थ्री वोल्ट ये और प्लस वी आई है ना, पर ये दोनों क्या है, नेगेटिव में है। तो जैसे मैंने लिखा कि माइनस we आई है तो minus V I minus three, तो आउटपुट नेगेटिव में है, तो ये थ्री वोल्ट भी ऐड हो जाएगा। तो ये थ्री वोल्ट वाला जो है ये रेफरेंस पॉइंट है यहाँ पर, इसके ऊपर इसको बैठाना है बस, इसके ऊपर इसको बैठा दो यहाँ पर, तो इसका पीक है एट वोल्ट, माइनस एट वोल्ट, तो यहाँ पर जो पीक बनेगा माइनस एट प्लस थ्री, तो माइनस इलेवन वोल्ट बनेगा, ठीक है। तो ये वेवफॉर्म आएगी, ठीक है जी। और ये यहाँ पर थ्री वाली पॉइंट है, तो ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। अच्छा, इसमें भी सिलिकॉन तो ही लिया हुआ है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ पर वो जो हमने जो सोल्व किया था, अब इसको देख सकते हैं। तो इसमें I R भी प्लॉट करना है, इसमें I R plot करना है और we note plot करना है। तो पहले we note plot कर लेते हैं, फिर I R को देखते हैं। तो I R कब फ्लो होगा, है ना। तो I R जब फ्लो होगा जब कोई सा डायोड ऑन होगा तभी फ्लो होगा, अगर कोई डायोड ऑन नहीं है तो फ्लो नहीं होगा। हम्म, तो इसलिए पहले we not plot कर लेते हैं, उसके बाद I R plot करेंगे। ठीक है जी। तो सिलिकॉन डायोड दिए हुए हैं, है ना, तो जीरो से टी बाई टू, जीरो से टी बाई टू कौन सा डायोड ऑन होगा, डी वन ऑन होगा या डी टू ऑन होगा? तो डी वन ऑन होगा, है ना, जो प्रीवियस में हमने किया है बिल्कुल वैसा ही है। तो डी वन ऑन होगा, है ना, और ऑन होने के लिए वी आई मिनिमम पॉजिटिव में कितना चाहिए, 5.3 तो वोल्ट ये है जो इसको रिवर्स बना रही है, और साथ में सिलिकॉन के लिए 0.7 और चाहिए, तो यानी 6 वोल्ट चाहिए। तो 6 वोल्ट वाली एक लाइन ड्रा कर देता हूँ। हम्म, ये है हमारा टी वन, ये है हमारा टी टू। फिर जब इसको, अ, नेगेटिव हाफ की बात करें टी बाई टू से लेकर टी तक की, तो ये वाला डायोड ऑन होगा, और इसको ऑन होने के लिए मिनिमम कितनी वोल्ट चाहिए, 7.3 वोल्ट तो इधर है, और सिलिकॉन को ऑन करने के लिए 0.7 और चाहिए, यानी 8 वोल्ट चाहिए। तो 8 वोल्ट वाली लाइन यहाँ पर ड्रा कर देते हैं। तो ये वाला जो है ये है टी फोर, और ये वाला जो है, सॉरी ये टी थ्री और ये है टी फोर। ठीक है, तो 0 से टी वन ये तो ऑफ होगा ही नहीं पॉजिटिव हाफ में, तो ये ऑफ हो नहीं होगा, तो इसको हटा देते हैं बिल्कुल, ये सर्किट से बाहर है। ठीक है, तो we note सिर्फ इस ब्रांच पर डिपेंड कर रहा है। हम्म, तो 0 से टी बाई टू की बात कर रहा हूं मैं। तो 0 से टी वन ये ऑन नहीं है, ठीक है, तो ऑन नहीं है तो V naught equals to V I, तो यहाँ से यहाँ तक एज it is ये जो वी आई है ये रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये 6 वोल्ट का है। फिर टी वन से टी टू डायोड ऑन हो गया तो 6 वोल्ट ये आएगा, है ना, इसका 0.7 ये वाला ऑन हो गया तो 0.7 ये और 5.3 ये, तो आउटपुट पे V naught equals to 6 volt आएगा। फिर टी टू से टी बाई टू ये दोबारा ऑफ हो गया, दोबारा ऑफ हो गया तो V naught against V I रहेगा। ठीक है, तो इसको प्लॉट कर देते हैं, ये यहाँ से यहाँ तक यानी टी बाई टू तक ये वापस ये आ गया। ठीक है जी। फिर अब टी बाई टू से लेके टी थ्री, तो अब इसका कोई मतलब नहीं है, सर्किट से बाहर है। अब ये हमारा सर्किट में इन हो गया, तो अब ये ऑन कब होगा, जब वी आई जो है नेगेटिव में ग्रेटर देन या इक्वल्स टू 8 वोल्ट रहेगी। नेगेटिव की बात कर रहा हूँ, अब ये माइनस प्लस है। हम्म, तो टी बाई टू से लेके टी थ्री, अच्छा ये मैंने ज़्यादा ही ऊपर प्लॉट कर दिया, इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, है ना, हाँ, कुछ गड़बड़ हो जाएगी, ये क्लैश कर जाएंगे। हम्म, हम्म, ठीक है जी। तो ये हमारा टी वन है, ये हमारा टी टू है, और ये हमारा यहाँ पर टी थ्री है, और ये हमारा यहाँ पर टी फोर है, और ये हमारा टी है। ठीक है, तो टी बाई टू से लेके टी थ्री ये डायोड भी ऑन नहीं है, ये तो ऑन ही नहीं होगा पूरे through out. T by two से लेके टी तक ये तो ऑन ही नहीं होना, तो ये तो सर्किट से बाहर है इस केस में। अब इसको ले लेते हैं, तो, अ, टी बाई टू से लेके टी थ्री तक जो इनपुट है वो इससे लेस है, यहाँ पर हमें 8 वोल्ट चाहिए नेगेटिव की ऑन करने के लिए, पर उससे अभी लेस है, लेस है तो सेम आएगा, कहाँ तक आएगा, एट वोल्ट तक, ये एट वोल्ट है, माइनस का एट वोल्ट है इधर, ठीक है। टी थ्री से टी फोर डायोड ऑन हो गया तो एट वोल्ट रहेगा, है ना, इसके अक्रॉस यहाँ पर ये पॉजिटिव, यहाँ पर ये नेगेटिव, तो ये जीरो पॉइंट सेवन और माइनस प्लस माइनस प्लस दोनों सेम पोलैरिटी में zero point seven seven point three, तो यहाँ पर V zero equals to minus eight रहेगा। तो टी थ्री से लेकर टी फोर तक ये वाला डायोड ऑन है, और टी फोर से लेकर टी तक फिर वापस वही वाला पुराना वाला केस डायोड ऑफ हो गया, और जो भी इनपुट पे है वो आउटपुट पे आएगा, ठीक है। तो ये एज it is यहाँ प्लॉट हो जाएगी। तो अगर मैं यहाँ पर वेवफॉर्म बनाना चाहूँ तो ये जो मैं रेड रेड में शो कर रहा हूँ ये वेवफॉर्म प्लॉट होके आएगी, ठीक है ना, ये वाली वेवफॉर्म ये प्लॉट होके आएगी आउटपुट पे। अब आते हैं I R. तो I R तभी फ्लो करेगी जब कोई डायोड ऑन होगा, है ना, जब डायोड ऑन ही नहीं हो रहा तो फ्लो तो नहीं करेगी। तो पहला वाला केस है, तो मैं यहाँ पर इक्विवेलेंट सर्किट बना देता हूँ I R के ऑन होने का, ठीक है। तो यहाँ पर ऑन हो रहा है तो ऑन हो रहा है तो यहाँ पर सिक्स वोल्ट है इधर, हम्म, जब ऑन हो रहा है तभी करंट फ्लो होगी, जब ऑन नहीं होगा तो I R equals to zero रहेगा। तो टी वन से टी टू, अब मैं यहाँ पर I R plot करने जा रहा हूँ, तो जीरो से टी वन कोई डायोड ऑन नहीं, ऑन नहीं तो I R equals to zero, तो मैं इसको यहाँ पर जीरो से टी वन, डायोड ऑन नहीं है कोई सा भी, तो I R equals to zero रहेगा। टी वन से T two I R is not equals to zero रहेगा और पॉजिटिव रहेगा, ठीक है, ठीक है। तो अब कितना रहेगा, अब कितने के लिए, अब देखो रेसिस्टिव नेटवर्क है, अब जैसा इनपुट दोगे वैसा ही इस आर के अक्रॉस वोल्टेज आएगी। अब जैसे कि आपने यहाँ पर सपोज करो सिक्स वोल्ट से ज़्यादा दिया, सिक्स वोल्ट से यानी यहाँ सेवन वोल्ट दिया, तो इसके अक्रॉस वन वोल्ट आया, है ना। तो I R जो है उसके रेस्पेक्टिव में I R equals to one divide by R की जो भी वैल्यू है टेन किलो ओम, ये बनेगा। फिर अगर आपने इसको एट दिया तो यहाँ पर टू वोल्ट बनेगी इसके अक्रॉस, are के अक्रॉस, तो टू डिवाइड बाई टेन के, तो ऐसे ही करंट इंक्रीज होती जा रही है। तो जैसे ही आप पीक दोगे टेन वोल्ट, तो जब इधर टेन वोल्ट दोगे तो इसके अक्रॉस बनेगी फोर वोल्ट मैक्सिमम, तो फोर डिवाइड बाई टेन के इक्वल्स टू बनेगी हमारी I R, ठीक है। तो कहने का मतलब है जैसे जैसे वोल्टेज इंक्रीज हो रही है वैसे वैसे करंट भी इंक्रीज हो रही है। तो पीक है ये टेन पे, तो हमें पीक ही है यहाँ पर हमें आइडेंटिफाई करना है। तो मैं इसको एक लाइन खींच देता हूँ इधर और इसका कलर चेंज कर देते हैं। तो जीरो से टी वन और I R जो है वो जीरो रहेगा। टी वन से टी टू, टी वन से टी टू जैसे जैसे वोल्टेज इंक्रीज हो रही है वैसे वैसे करंट भी इंक्रीज होगा, ठीक है। और मैक्सिमम कहाँ होगा, टेन वोल्ट पे। तो ये पीक है, यहाँ पर टेन वोल्ट मान लेते हैं, तो पीक बना ये, तो ये टी वन है, ये टी टू है और टी टू पे यह आ गया। अब पीक कितना है करंट का, वो है four volt divide by ten के, तो इसको कैलकुलेट करके इसको यहाँ पर वैल्यू इसकी रख देंगे, ठीक है जी।
फिर टी टू से लेके टी थ्री तक, फिर अब दोनों डायोड ऑफ हैं, है ना, तो डायोड ऑफ है तो टी थ्री तक फिर ऑफ है, और टी फोर, टी थ्री से टी फोर तक ये वाला डायोड ऑन है, है ना, तो यहाँ तक ये ऑफ है। अब टी थ्री से टी फोर, टी थ्री से टी फोर, अब जो सर्किट बनेगा, इक्विवेलेंट सर्किट बना लेते हैं उसका एक बार हम। हम्म, टेन के का रेसिस्टर है इधर, टेन के का, और यहाँ पर जो वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं वो हम अब नेगेटिव हो रही है, है ना, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऑन होने के लिए एट वोल्ट चाहिए, ये एट वोल्ट का बन गया इधर, यहाँ पर we note है, तो जब तक V naught equals to minus eight volt है, ठीक है, तब तक सब ठीक है, तब तक हमारा करंट फ्लो हो रही है। तो अब करंट की क्या डायरेक्शन हो गई, I R reference हमारी ये है, पर अब ये क्या अपोजिट फ्लो हो रही है I R, तो I R अब जो नेगेटिव में आएगी। तो सेम केस यहाँ पर भी है, अगर माइनस टेन वोल्ट इधर दे रहे हो और यहाँ पर कितना है, माइनस एट वोल्ट है, है ना, तो टेन वोल्ट आपने इधर अप्लाई किया, ठीक है, आउटपुट पे इतना आ रहा है, तो जब आप केवीएल लगाओगे तो माइनस टेन और यहाँ पर माइनस एट, है ना भाई, माइनस प्लस इधर प्लस माइनस, तो यहाँ पर माइनस टेन तो इधर प्लस एट करना पड़ेगा, है ना। तो इसके कहने का मतलब है, अ, जो टेन के है इसके अक्रॉस प्लस माइनस टू वोल्ट का वोल्टेज, ठीक है ना, तो टू वोल्ट का वोल्टेज डिफरेंस है। तो यहाँ पर माइनस एट है, इधर माइनस टेन है, तो इसके अगर माइनस टू वोल्ट का, तो टेन के की वैल्यू, तो I R की जो वैल्यू है वो होगी, अ, minus two divide by ten K, peak जो वैल्यू होगी। तो जैसे जैसे नेगेटिव में पीक इंक्रीज हो रही है, यानी ये इंक्रीज हो रही है, वैसे वैसे करंट इंक्रीज होगी। तो माइनस टेन पे जो पीक होगी वो होगी हमारी ये वाली minus two divide by ten K, ठीक है। तो और शेप सेम रहेगी क्योंकि रेसिस्टिव नेटवर्क है। कैपेसिटिव में धीरे धीरे इंक्रीज होता है, इनिशियली तो कुछ इंक्रीज नहीं होता है, इनिशियली क्या वो, अ, शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है, नहीं sorry, uh, capacitor initially open circuit की अ, ओपन सर्किट की तरह बिहेव करता है, ठीक है। और फिर उसके बाद धीरे धीरे वोल्टेज इंक्रीज होती है। पर रेसिस्टिव नेटवर्क में जैसे ही इनपुट की शेप रहेगी वही जो रेसिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज है और उसके थ्रू जो करंट फ्लो हो रही है वो सेम शेप में रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो पीक बनेगा वो बनेगा माइनस टू वाला, minus two divide by ten K, ये है, ये हमारी I R की वैल्यू हो गई। और नीचे चलते हैं। अब ये सर्किट है जो पीछे वाला किया है, लास्ट टाइम आया हुआ है, तो इसमें I R और we note दोनों प्लॉट करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एट वोल्ट और माइनस एट वोल्ट दिया है, तो इसको आप कर सकते हैं। अभी मैंने पीछे ये अभी अभी सोल्व किया है, ठीक है जी। और नीचे चलते हैं।
हम्म जैसे मैंने डिस्कस किया था उसमें हमने अभी मैंने थ्री वोल्ट वाला लिया था। अच्छा, सीरीज में तो हम यहाँ पर लेते हैं, तो ये सीरीज वाला पहले मैं डिस्कस कर चुका था, तो इसको भी आप सोल्व कर लेंगे। अगर आप पॉजिटिव देंगे तो डायोड ऑन होगा, तो डायोड ऑन होगा तो इसके अक्रॉस 4.7 के अक्रॉस जो भी वोल्टेज दोगे, जैसा सपोज करो आपने यहाँ पर माइनस टेन सॉरी प्लस का टेन वोल्ट दिया, तो यहाँ जीरो पॉइंट सेवन का ड्रॉप होगा, ten plus five minus zero point seven आएगा यहाँ पर, तो आउटपुट जो आएगा वो आएगा हमारा fourteen point three volt positive half में। नेगेटिव हाफ में डायोड ऑफ होगा, है ना, नेगेटिव हाफ में डायोड ऑफ होगा तो आउटपुट हमारा जीरो आएगा। तो ये वेवफॉर्म में कुछ इस तरह प्लॉट हो जाएगी। तो यहाँ पर ये पीक आएगा यहाँ तक और यहाँ पर ये जीरो आएगा, और ये जो आएगा ये फोर्टीन पॉइंट थ्री वोल्ट आएगा। क्लियर है इसमें? नेक्स्ट है ये वाला है, पॉजिटिव हाफ में कुछ नहीं आएगा, है ना, ये ऑन ही नहीं होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव हाफ में ये ऑन नहीं हो रहा है, और पॉजिटिव हाफ में एक फाइव वोल्ट का हमें लेना पड़ेगा यहाँ पर, है ना, क्योंकि वी आई जो है ये फाइव वोल्ट जो है इसको ऑन कर रही है, यानी जीरो पे। अब पहले जीरो पे देख लो आउटपुट क्या आएगा, तो टी इक्वल्स टू जीरो और इसको टी बाई टू मान लेते हैं, इसको टी मान लेते हैं, तो जीरो और टी बाई टू और टी पर आउटपुट क्या आ रहा है, तो वी आई की वैल्यू जो है वो यहाँ पर जीरो है, तो आउटपुट की वैल्यू कितनी, तो आउटपुट की वैल्यू है माइनस फाइव वोल्ट। अच्छा, यहाँ पर जीरो पॉइंट सेवन का ड्रॉप हो रहा है तो ये minus four point seven three हो जाएगी। हम्म, सिलिकॉन डायोड है तो थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है, है ना, तो थोड़ा इसको आराम से ध्यान रख के, है ना, तो किस्तों में कर लो। स्क्वायर वेव है तो यहाँ पर थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, इसको पहले आइडल डायोड मान लो, ठीक है, उसके बाद प्लॉट करो, फिर उसमें सिलिकॉन वाला कॉम्प्लेक्सिटी ऐड करते जा सकते हो, ठीक है। तो इस पॉइंट पे जो आउटपुट आएगा माइनस फोर पॉइंट थ्री आएगा। तो जब इसको यहाँ प्लॉट करोगे तो आपको पता है कि टी इक्वल्स टू जीरो पे ये माइनस फोर पॉइंट थ्री आउटपुट आ रहा है, है ना, यहाँ पर भी फोर पॉइंट थ्री और टी पर भी फोर पॉइंट थ्री। फिर अब ये ऑफ कब होगा, ऑफ जो सिलिकॉन डायोड है ये ऑफ कब होगा, है ना, तो जब आप इनपुट पे वी आई जो है ग्रेटर देन फोर पॉइंट थ्री वोल्ट दोगे, तो वी आई अगर ग्रेटर देन फोर पॉइंट थ्री वोल्ट होगा तो ये डायोड ऑफ हो जाएगा। तो ये वाली लाइन फोर पॉइंट थ्री वोल्ट की हो गई। जब इससे ग्रेटर देंगे तो डायोड क्या है, ये ऑफ हो जाएगा। जब ये ऑफ हो जाएगा तो आउटपुट पे कुछ नहीं आएगा। हम्म, और जब ऑन रहेगा तो आउटपुट पे क्या आएगा भाई, वी आई जैसे जैसे इंक्रीज करते जाओगे, ठीक है, तो वी नॉट इक्वल्स टू बन रहा है माइनस फोर पॉइंट थ्री, प्लस we आई रहेगा जब तक डायोड ऑन है। तो यहाँ नहीं, यहाँ से यहाँ तक जो है नहीं, जीरो से टी वन, जीरो से टी वन, मैं टाइम लाइन बना देता हूँ, वेवफॉर्म अपने आप ड्रा कर लेना। तो जीरो से टी वन जो है वी आई जो है हमारा लेस देन है फोर पॉइंट थ्री वोल्ट। हम्म, तो जब फोर पॉइंट थ्री वोल्ट है तो वी नोट इक्वल्स टू आएगा माइनस फोर पॉइंट थ्री, ठीक है, plus V I. T one से टी टू वी आई जो है वो ग्रेटर देन 4.3 वोल्ट हो गया, तो 4.3 से ग्रेटर हुआ वी आई तो डायोड हमारा ऑफ हो गया, तो वी नोट इक्वल्स टू तब हमारा जीरो रहेगा, ठीक है। फिर सेम केस रहेगा टी टू से लेके टी बाई टू तक, और टी बाई टू से लेके टी तक क्या केस रहेगा, वी आई हमारा नेगेटिव हो गया है ना, तो वी आई नेगेटिव हो गया तो डायोड को ऑन रखेगा, तो V output equals to 4.3 minus का और माइनस वी आई, ये दोनों आए उसमें ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो अब आप प्लॉट कर सकते हैं इसको आराम से। तो जीरो से टी वन है ना, तो ये आपका इस तरह चलेगा, इस तरह चलेगा और टी वन तक ऑफ हो जाएगा, ठीक है। फिर टी वन से टी टू ऑफ रहेगा, जीरो रहेगा आउटपुट। फिर टी टू, ये टी वन मान लेते हैं, इधर टी टू मान लेते हैं, है ना, यहाँ पर टी वन है, यहाँ पर टी टू है। फिर उसके बाद दोबारा डायोड ऑन हो गया, ठीक है, और फिर थ्रू आउट पूरे नेगेटिव ऑन रहा, तो ऑन रहेगा तो ये वाली पीक जस्ट है ना उसमें ऐड हो जाएगी 4.3 में, और ये इस तरह पीक बन गई, तो इस तरह की वेवफॉर्म बन जाएगी। चलिए जी आगे चलते हैं। ये भी आया हुआ है, अब इसमें यहाँ पर वैल्यू चेंज है, ठीक है, और यहाँ पर सिलिकॉन डायोड बनाए हुए हैं इसको डी वन डी टू, तो इसको आप सोल्व कर लेंगे जैसे मैंने डिस्कस किया था, ठीक है, इसको मैं नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर जो है ये क्लिपर वाली प्रॉब्लम है, है ना, तो क्लिपर वाली ये क्लिपर वाली प्रॉब्लम है। तो जब आप इसको पता नहीं कितना दिया, हंड्रेड वोल्ट है शायद, तो हंड्रेड वोल्ट जब दे रहे हैं तो हंड्रेड वोल्ट में क्या चेंज आएगा, है ना, तो हंड्रेड वोल्ट जब आप पॉजिटिव दोगे तो हंड्रेड वोल्ट में ये डायोड ऑन हो गया, ठीक है, तो ये वाला केस है। तो हंड्रेड में यहाँ पर जो है आउटपुट we note ये तो ऑन होगा नहीं, है ना, तो यहाँ पर डी वन डी टू क्या दिए हुए हैं, एज्यूम डायोड और आइडल, आइडल डायोड माने तो शॉर्ट हो गया तो ठीक है, जब वी आई दोगे तो शॉर्ट हो जाएगा, V naught equals to zero आएगा पॉजिटिव हाफ में। नेगेटिव हाफ में क्या होगा, है ना, तो नेगेटिव हाफ में जब आप इसको नेगेटिव दोगे तो इधर हो गया माइनस, इधर हो गया प्लस, तो नेगेटिव हाफ में आपने ये दिया हंड्रेड वोल्ट, तो ये डायोड तो ऑफ रहेगा, ये ऑन हो जाएगा, तो ये ऑन हो जाएगा तो ये शॉर्ट हो गया, ठीक है, और ये सर्किट से बाहर चला गया, ये वाला सर्किट से बाहर है। तो अब इसमें देखोगे तो करंट जो फ्लो हो रही है, करंट फ्लो हो रही है वो इस तरह, तो कुछ वोल्टेज का ड्रॉप इधर होगा, इसकी वैल्यू नहीं दी हुई है, क्या है आ, ये आया हुआ है भाई यूनिवर्सिटी में और इसकी वैल्यू नहीं दी हुई है, मैंने तो मिटाई नहीं है शायद, ठीक है। अगर कुछ वैल्यू हो तो ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, वोल्टेज डिवाइड हो जाएगी, ठीक है, पर जो आउटपुट आएगा वो नेगेटिव में आएगा। तो इसकी वेवफॉर्म ड्रा कर सकते हो, आउटपुट वेवफॉर्म ड्रा करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर इसको ले लोगे तो यहाँ से यहाँ तक तो कुछ भी नहीं आ रहा, ठीक है। इससे इधर जो आउटपुट आएगा वो नेगेटिव में ही आएगा, और नेगेटिव में कितना आएगा वो डिपेंड करेगा कि यहाँ पर कितनी वोल्टेज डिवाइड हो रही है। तो अगर यहाँ 15 है और यहाँ पर 5 है, ठीक है, तो 100 इधर दिया हुआ है तो कितना हो गया, रेशो में भी डिवाइड करें तो 20 20 डिवाइड बाई 5 बनेगा, और 75 वोल्ट इधर आएगी और 25 वोल्ट इधर रहेगी, तो 75 वोल्ट जो है नेगेटिव में आएगी, तो ये 75 माइनस का 75 रहेगा इधर, ठीक है, इस तरह का आएगा। चलो जी, उसके बाद वही है जो प्रीवियस वाले हैं, है ना, तो उसको आप सोल्व कर सकते हैं। ये क्लैम्पर है, इसका सर्किट मैंने यहाँ पर उठा के लगा दिया, अभी क्लैम्पर मैंने पढ़ाया नहीं, तो चलो ठीक है, क्लैम्पर को देखेंगे बाद में, इस सर्किट को मैं आगे ले जाऊँगा, ठीक है। चलिए, तो काफ़ी लंबा लेक्चर हुआ है, इसके बाद क्लैम्पर को डिस्कस करेंगे। तो आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ उसको बताएं और लाइक करें, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है जी, thank you.